जय हिंद फ्यूचर कैडेट्स, कैसे हैं आप सब लोग? I hope all are well and आपका ssb interview का प्रिपरेशन एकदम जबरदस्त चल रहा है। PPDT के हम लोग जो प्रैक्टिस कर रहे हैं, बच्चे कह रहे हैं कि सर आपकी PPDT से हमको टेट में भी बहुत फायदा हो रहा है। तो भाई फायदा उठाते जाइए, खूब प्रिपरेशन करते जाइए और रिकमेंडेशन की जो गुड न्यूज है उसको शेयर करना ना भूलें। आइए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा PPNDT। तो आज के हमारे इस PPNDT का पिक्चर जो है बड़ा एकदम क्लीन पिक्चर है बच्चों। जो इस पिक्चर को आप देखोगे तो यहां पर हमें एक रूरल बैकग्राउंड दिख रहा है, गांव का पूरा माहौल दिख रहा है, रूरल बैकग्राउंड आपको यहां पर दिखाई दे रहा है। और इसमें आप नंबर ऑफ कैरेक्टर्स, क्योंकि आप देखेंगे कि central कैरेक्टर तो आपको मिल गया इधर कि this is the central character. अब इसके बाद आपने नंबर ऑफ कैरेक्टर्स देखे तो 1 2 3 4 and 5। So number of characters कितने हो गए भाई? नंबर ऑफ कैरेक्टर्स हो गए 5। ऑल जो है, अब भाई कोई टेंशन तो है नहीं, तो all are in the neutral mood और बंदा आपका है पॉजिटिव मूड में, तो आप लिख सकते हो all are in positive mood, all are in positive mood, ठीक है। एज क्या है भाई? तो एज आप इनकी अलग-अलग अगर बताओगे तो ठीक है, नहीं तो आप एज बता सकते हो कि 22 से लेकर के ये जो एज ग्रुप है ये 40-45 तक है, ठीक है। और एक्शन क्या-क्या इस पे लिखोगे, तो जब आप इस पूरे पिक्चर को ध्यान से देख रहे होंगे तो आपको कई सारे एक्शंस यहां पर शामिल होते हुए दिखाई देंगे। आप अलग-अलग किसी भी एक्शन को लेकर के अपनी वेल निटेड स्टोरी एक्सप्लेन कर सकते हो। मैं यहां पर अगर अपना स्टिमुलस लूं तो मुझे यहां पर एक टेम्पल भी दिख रहा है, मुझे यहां पर एक शिप भी दिख रहा है, ठीक है। तो देखिए नॉर्मल पर्सन तो सबको दिखेंगे, ये ट्री भी सबको दिखेगा आपको, और पिक्चर को गहराई से अगर आप ऑब्जर्व करोगे तो आपको ये शिप और ये टेम्पल दिखेगा। अगर आपने स्टोरी को लिखते टाइम इनको भी शामिल कर लिया तो डेफिनेटली आपका काम बहुत अच्छे से बन जाएगा, ठीक है। तो बच्चों यहां पर आप आकर के कि भाई ये सब क्यों किया जा रहा है, कैसे किया जा रहा है, तो डेफिनेटली ये रूरल डेवलपमेंट के लिए, विलेजर्स की हेल्प के लिए कोई ना कोई अच्छा काम कर सकता है। तो ये क्या हो सकता है कि डेयरी फार्मिंग के लिए लोगों को प्रेरित कर सकता है, ये, ये वूल के लिए भी लोगों को गाइड कर सकता है कि भाई आप शिप जो है पालिए, उससे भी आपका अच्छा काम बन सकता है। मैंने इस पिक्चर को देख करके क्या स्टोरी लिखी है, आइए शेयर करता हूं मेरी स्टोरी आप लोगों के साथ में। तो देखिए कह रहे हैं, Rajat was an agriculture student in the final year of his degree, ठीक है। रजत जो है एग्रीकल्चर स्टूडेंट है, in the final year of his degree he choose the project on awareness about new agriculture techniques. Rajat agriculture के फाइनल ईयर का स्टूडेंट है, अपने फाइनल ईयर के प्रोजेक्ट में वो क्या चूज करता है, वो चूज करता है कि न्यू एग्रीकल्चर टेक्निक जो है उनके बारे में लोगों को और अच्छे से अवेयर किया जाए। तो उसके लिए क्या करता है, for this he went to the village and gathered villagers including shepherds. ध्यान से देखिए, वो विलेजर्स को इकट्ठा करता है, विलेजर्स के साथ साथ किसको भी बुला लेता है, शेपर्ड्स को बुला लेता है। तो जहां खड़ा होकर के बातचीत कर रहा है लोगों से, वहां पर यही कह रहा है कि भाइयों आप सब लोग आइए, हम मंदिर में बैठते हैं, वहां चल करके डिस्कशन करेंगे। तो फार्मर्स से, विलेजर्स से तो कहते ही कहता है, जो शीप है उस शीप के शेपर्ड को बुला लेता है। शेपर्ड वर्ड जैसे ही आपने लिखा तो आपका शीप बाय डिफॉल्ट उसमें इंक्लूड हो गया, ठीक है। और कहां बुलाता है, in the temple of the village, गांव के टेम्पल में, क्योंकि पीछे हमें टेम्पल भी दिख रहा है, ठीक है। There he explained them about various techniques about sowing, pesticides, insecticides, irrigation and harvesting, तमाम चीजों के बारे में जब वो गांव में वहां लोगों को मंदिर में इकट्ठा करके बिठाता है, अपना प्रेजेंटेशन पूरा देता है, तो in that presentation he includes, क्या क्या इंक्लूड करता है कि सोइंग कैसे करें, सोइंग के टाइम पर कल्चर कैसे किया जा सकता है, पेस्टिसाइड्स किन किन का इस्तेमाल करना है, कब कब करना है, इंसेक्टिसाइड्स को कब स्प्रे करना है, इरिगेशन का गैप कितना होना चाहिए और हार्वेस्टिंग कब की जाना है और किस तरह से इसके हार्वेस्टिंग होना है, इन सब के बारे में लोगों को बहुत अच्छे से अवेयर करता है, बताता है। After his presentation he answered the questions asked. चूंकि जब आप अपनी बात रख देते हो तो उसके बाद में पब्लिक कई सारे क्वेश्चंस भी पूछती है, तो वो बंदा जो है वहां पर जो जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं प्रेजेंटेशन के बाद उन तमाम क्वेश्चंस के आंसर भी देता है, ठीक है। He shared the leaflets for reference, और जो कुछ उसने समझाया उनके बारे में वहां पर वो लोगों को लीफलेट्स भी देता है कि भाई फ्यूचर में आप इन लीफलेट को रेफरेंस लेकर के काम कर सकते हो। Villagers got lot of information and happy to get it. Villagers को बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन मिलती है और वो इसको देकर के खुश होते हैं। रोहित के प्रोजेक्ट का काम बहुत अच्छे से चल पड़ता है। तो बच्चों इसी तरह के शानदार जानदार स्टोरीज के लिए आप ssb वर्ल्ड को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही ssb वर्ल्ड का इंस्टाग्राम भी है जहां पर आप हमारे रिकमेंडेड कैंडिडेट्स के फोटोग्राफ्स देख सकते हैं। खूब मेहनत कीजिए, डेफिनेटली आप भी रिकमेंड जल्द ही होंगे। जय हिंद, जय भारत, इंकलाब जिंदाबाद, भारत माता की जय।